Hello guys, welcome back to my new video. में बात करेंगे हम NIFTY 50 के बारे में। कल हमारा बैंक निफ्टी का एक्सपायरी, देखिए कल ही हमने क्लियर कट बता दिया था कॉल साइड का प्लान क्या, मॉर्निंग में भी आप लोगों को क्लियर कर दिया था। अगर आप जाएंगे टेलीग्राम पर और अगर हम कल का मार्केट के बारे में देखें तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को निफ्टी के अंदर बुल साइड के लिए, कॉल साइड के लिए बोला था, ठीक है, जो आपको मैंने बताया था। और क्या बोला था कि पुट साइड में ट्रैप भी हो सकता है। कल हमने किए थे पाँच ट्रेड, आज हमने सिर्फ किए दो ट्रेड। उसके पीछे का रीज़न मैं समझाऊंगा आप लोगों को। देखो मैंने मॉर्निंग में ही आप लोग को बोल दिया था NIFTY 50 कॉल साइड का प्लान क्या है, टारगेट भी आपको मैंने दे दिए थे पच्चीस हज़ार तीस चालीस के टारगेट। और बैंक निफ्टी में हमारा दोनों तरफ था कि मार्केट अगर नीचे आता है तो प्लान क्या है और ऊपर जाएगा तो प्लान क्या है। हालांकि बैंक निफ्टी आप देखना तो साइडवेज ही रह गया, इसीलिए यहाँ पर देखो, यहाँ पर कितना अच्छा आपको बताया। और हमने जो ट्रेड किए वो भी देखते हैं। हमारा बैंक निफ्टी का ट्रेड था इक्यावन हज़ार दो सौ का पुट, दो सौ पचपन पे लिया था, तीन सौ पचास आई, ऑलमोस्ट सौ पॉइंट का ट्रेड बना। आप लोगों को मैंने जो ट्रेड दिया था वो ट्रिगर ही नहीं हुआ कॉल साइड का मॉर्निंग टाइम फ्रेम में, इवनिंग में हुआ हो तो कह नहीं सकता। उसके बाद यहाँ पे देखो जो आपको दिया टारगेट अचीव हुए, जी हाँ हुए। उसके बाद हमने अपने मेंबर्स को वेट करके पुट साइड में ट्रेड दिया, एक सौ बीस एक सौ इक्कीस का प्रीमियम था, इक्यावन हज़ार चार सौ का, सॉरी पच्चीस हज़ार एक सौ पचास का पुट, और यहाँ पर एक सौ सत्तर का हाई मारा था ये, ठीक है। टाइम देख लो, दो बजे के आसपास ट्रेड दिया है, दो दस के आसपास। अब इम्पोर्टेंट क्या है, यहाँ पे देखो प्रॉफिट मेंबर्स के, और साथ में ये देखो ये प्रॉफिट यहाँ पे जाके देखो। और यहाँ पर हमने अब भी अपने मेंबर्स को फॉरेक्स में काम कराया। पहली ट्रेड यहाँ पर देखो गोल्ड में सेटअप ये था ब्लास्ट, उसके बाद यूएस ऑयल में सेटअप ये था ब्लास्ट, एंड उसके बाद और इसके ऊपर भी ब्लास्ट यहाँ पर देखने को मिला है। तो जाओ और ज्वाइन कर लो टेलीग्राम सो that आप मेरे से कनेक्ट कर पाओ। अब इंपॉर्टेंट क्या है, देखो मैंने कल भी आप लोग को बताया था कि कॉल साइड के लिए बढ़िया सेटअप बन रहा है और पुट साइड में मार्केट ट्रैप करेगा। अब कैसे ट्रैप किया वो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। देखो मार्केट ओपन होता है गैप अप, मार्केट आता है पुट साइड, यानी कि यहाँ पर लोगों को ट्रस्ट दिलाया कि मार्केट नीचे की तरफ जाना चाहता है या फिर ये लेवल्स पर जाना चाहता है, तो लोगों ने यहाँ पे पुट साइड की पोजीशन बनाई होगी। यहाँ पर पुट साइड की पोजीशन बनाई लोगों ने और यहाँ पे इनका एसएल चला गया। आपको क्या करना था, आपको लेना था एन पैटर्न पर, यानी कि आप या तो यहाँ पे ले सकते थे इस कैंडल के ऊपर, because market one direction गया है। एक सेकंड, ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, अगर पाँच मिनट के चार्ट पे भी देखता हूँ, क्योंकि मैंने जब एक बजे के बाद आया, देखो ग्यारह बजे से पहले कुछ खास हुआ नहीं था और एक बजे के बाद काफ़ी कुछ उससे पहले ही हो गया था। अब देखो यहाँ पर हमको क्या देखने को मिल रहा है, wait a minute, wait a minute, एक सेकंड दो, स्क्रीनशॉट लेने दो।
एक सेकेंड, अगर आपको डे हाई के ऊपर भी ट्रेड लेना था तो भी आपका बढ़िया ट्रेड बन जाता। जैसे कि अगर आप यहाँ कहीं पे ट्रेड लेते इन लेवल्स के ऊपर, यानी कि ये जो पुल बैक आया है तो यहाँ कहीं पर अगर आप ट्रेड ले रहे होते तो भी आपको कितना पॉइंट मिलता है, यहाँ से ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट का मूव देखने को मिलता कॉल साइड के लिए। Am I right? I hope समझ रहे होगे। या फिर जब ये इन लेवल्स के ऊपर निकला, यानी कि ये जो कल के रेजिस्टेंस लेवल हैं, जब मार्केट्स के ऊपर निकला रिटेस्ट किया, तो यहाँ कहीं पर आप ट्रेड बना सकते थे। पहला टारगेट होता डे हाई एंड दूसरा टारगेट ऑब्वियसली जो लेवल मैंने आप लोग को बताए थे वो रहने वाले थे। हमने यहाँ पे क्यों काम नहीं कर पाया? क्योंकि मार्केट हमारा ग्यारह बजे तक यहीं कहीं पे था और उसके बाद एक बजे जब मैं आया तो मार्केट ऑलरेडी रैली कर चुका था। इतना ज़्यादा स्टीप हाई के बाद कॉल साइड में जाने की मेरी हिम्मत नहीं थी, तो मैं वेट कर रहा था कि कब मार्केट यहाँ पे एक फॉल देगा और उसमें हम अपॉर्चुनिटी का प्लान करेंगे। और हमने एग्जैक्टली यहाँ कहीं पे अपनी अपॉर्चुनिटी को पकड़ी और यहाँ पे सत्तर पॉइंट का बढ़िया फॉल, सॉरी पचास पॉइंट का फॉल, यानी कि इंडेक्स के ऊपर ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट का फॉल होगा ये वाला। यहाँ पर है हाँ पच्चीस हज़ार सौ और ये है एक सौ पच्चीस, अस्सी पॉइंट का फॉल है ऑलमोस्ट, और प्रीमियम हमारा यहाँ पे पचास पॉइंट से ऊपर गया था। इंपॉर्टेंट ये है, एक्चुअली पचास पॉइंट तो यहीं चला गया था, तो और गया होगा, एक बार जाके ज़रूर चेक करना जो प्रीमियम मैंने दिया है। अब इंपॉर्टेंट क्या है, कल क्या करना है। देखो मार्केट में अगेन ये लेवल्स तक हम कुछ नहीं करेंगे, जो हमारा डे हाई है जब तक हम इसके नीचे नहीं निकलेंगे तब तक कोई प्लान नहीं होगा। जब हम इसके नीचे निकलेंगे तो वापस से इन लेवल्स के लिए प्लान होगा, वापस से इन लेवल्स के लिए प्लान होगा। ठीक है, मैंने आपको क्लियर कट एक चीज़ बताई थी कि मार्केट अच्छा बुलिश हुआ है, सब कुछ मार्केट को कॉल साइड में ले जाने के लिए दिख रहा है और वैसा ही मार्केट ने किया भी है। अब कल देखते हैं कि मार्केट हमारा पच्चीस हज़ार एक सौ बीस, एक सौ चालीस के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो पच्चीस हज़ार दो सौ के कॉल साइड के लिए टारगेट रहने वाले हैं। छोटे टारगेट हैं लेकिन पुट साइड में बढ़िया टारगेट मिल सकता है। पच्चीस हज़ार बीस के नीचे पहला पच्चीस हज़ार बहुत छोटा है और दूसरा चौबीस हज़ार नौ सौ पचास, ये मॉर्निंग में ही आपको देखने को मिल सकता है। बैंक निफ्टी हमारा साइडवेज था तो होपफुली कल हमको बढ़िया मोमेंटम दे सकता है, तो वो चीज़ भी ध्यान रखना। और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, टेलीग्राम को ज्वाइन करना, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है पूछो, फॉरेक्स करना है आ जाओ, इंडियन मार्केट करना है आ जाओ, सारी ट्रेड्स आपके सामने मैं शो करता हूँ, दिखाता हूँ। Thank you so much, मिलते हैं बैंक निफ्टी के वीडियो में।